नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग एकादशी के बारे में बात करेंगे जो कि भगवान विष्णु को समर्पित व्रत है। तो भाद्रपद मास की अजा एकादशी आज, जाने शुभ मुहूर्त, पूजन विधि और सावधानियां। आजा एकादशी 2023 धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भादो मास के कृष्ण पक्ष में आने वाली एकादशी को अजा एकादशी कहा जाता है। इस साल अजा एकादशी का व्रत 10 सितंबर को है। इस दिन भगवान विष्णु की उपासना की जाती है। इस दिन व्रत रखने और पूजा पाठ करने से विशेष फल की प्राप्ति होती है। एकादशी की तिथि भगवान विष्णु को समर्पित है और सभी व्रतों में एकादशी का व्रत सबसे बड़ा माना जाता है। माना जाता है कि एकादशी का व्रत व्यक्ति की मानसिक और शारीरिक स्थिति पर सकारात्मक प्रभाव भी डालता है। अजा एकादशी इस बार 10 सितंबर को अजा एकादशी पर स्नान और दान विशेष महत्व माना जाता है। यह एकादशी भगवान विष्णु की सबसे प्रिय एकादशी मानी जाती है। अजा एकादशी की महिमा। हिंदू पंचांग के अनुसार अजा एकादशी भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को पड़ती है। अजा एकादशी की जानकारी भगवान कृष्ण ने युधिष्ठिर को दी थी। इस दिन व्रत रखकर विधि विधान से पूजा पाठ करने पर व्यक्ति अपने सभी पापों से मुक्ति पा सकता है और मोक्ष की प्राप्ति कर सकता है। इसलिए इस दिन व्रत रखकर विधि विधान के साथ पूजा पाठ करने का खास महत्व है। अजा एकादशी शुभ मुहूर्त। एकादशी तिथि प्रारंभ सितंबर शून्य नौ यानी कल शाम सात बजकर सत्रह मिनट पर हो चुकी है। एकादशी तिथि समाप्त सितंबर 10 यानी आज रात नौ बजकर अट्ठाईस मिनट पर होगा। अजा एकादशी की पारण 11 सितंबर यानी कल होगा, जिसका समय सुबह छह बजकर चार मिनट से लेकर आठ बजकर तैंतीस मिनट तक होगा। आशा करता हूँ कि दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि पसंद आई होगी तो को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा इसी तरह की और वीडियो के लिए।